तो आज के हमारे इस वीडियो में हम देखेंगे कि बाय यूजिंग java AWT हम java program में एक ऐसा सा सिंपल सा इंटरफेस वाला फ्रेम कैसे बनाएंगे, जिसमें एक लेबल हो और टेक्स्ट एरिया हो, सबमिट सबमिट button हो। ओके, ये हमारा सबमिट button है। ओके, तो ये बटन हो। तो अब ऐसा एक सिंपल सा फ्रेम बनाने के लिए हमें क्या-क्या चाहिए तो वो हम देखेंगे अभी। तो फ़िलहाल के लिए ये देख लेते हैं कि java AWT programs को हम टू वेज में रिप्रेजेंट कर सकते हैं, जो कि एक inheritance और एक association. तो inheritance का एग्जाम्पल वीडियो में इससे पहले ही बना चुका हूँ, ये वाला एग्जाम्पल के साथ जाके एक बार चेक कर लीजिएगा। तो ये है हमारा association का एग्जाम्पल। तो association का एग्जाम्पल में हम इसका सोर्स कोड सोर्स कोड कैसे लिखेंगे एक बार चेक करते हैं। तो ओके, हमारा सोर्स कोड कुछ कैसे आएगा। तो कोई भी java AWT program बनाने के लिए हमें उसका पैकेज इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो ओके, इंस्टॉल कर लेते हैं। Import java dot A W T dot star. Okay, तो ये पैकेज के जितने भी जितने भी सब कंपोनेंट्स हैं वो सबको मैं इंपोर्ट कर ले रहा हूँ, जितने भी क्लासेस हैं सब इंपोर्ट कर ले रहा हूँ। फिर उसके बाद क्लास, ओके, इससे पहले का एग्जांपल मैं वन दिया था तो इसका एग्जांपल टू दे देता हूँ, एग्जांपल टू। फिर उसके बाद फिर उसके बाद आ, मैं इसी फाइल नेम का आ, मतलब इसी जो ये क्लास नेम है, ये क्लास नेम का एक कंस्ट्रक्टर बनाऊंगा। ओके, टू, तो ये हमारा कंस्ट्रक्टर है। अब हम कंस्ट्रक्टर में सब अपना वैल्यूज़ डालेंगे। आ, इसमें आ, इसमें हमें देखना है कि हम यहाँ पे एम्प्लॉय आईडी, टेक्स्ट एरिया और फील्ड, ये बटन कैसे इसमें डालेंगे, आ, ये textfield और ये बटन कैसे ऐड करेंगे। तो ओके, तो मैं इसमें, हाँ, क्योंकि ये association है, हम ये क्लास को एक्सटेंड नहीं कर रहे हैं, जो कि फ्रेम्स से बाय यूजिंग फ्रेम ही हम ये चीज़ अचीव कर पाएंगे, लेकिन हम यहाँ पे इसको एक्सटेंड नहीं कर रहे हैं फ्रेम से। तो बिना फ्रेम के एक्सटेंड करें हम ये आउटपुट हम अपने डेस्कटॉप पे कैसे लाएंगे। तो हम इसको एक्सटेंड नहीं करेंगे, हम ये जो हमारा फ्रेम है ये फ्रेम का एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे और वो ऑब्जेक्ट में जो भी ये हमारे कंपोनेंट्स है उसको हम असाइन करेंगे वो ऑब्जेक्ट पर। तो ओके, तो ये फ्रेम का पहले ऑब्जेक्ट क्रिएट करने के लिए मैं ये करूँगा फ्रेम, तो फ्रेम का एफ दे देता हूँ इक्वल टू न्यू फ्रेम। तो ओके, तो ये हमारा क्रिएट, तो ये हमारा एक फ्रेम ऑब्जेक्ट क्रिएट हो गया। फिर उसके बाद इसमें मैं क्या क्या ऐड करना चाहता हूँ। ओके, तो पहला तो हमारा लेबल हो, फिर उसके बाद textfield, एक बटन। तो ओके, लेबल दे देता हूँ L equal to new label. तो ओके, तो मैं लेबल में क्या चाहता हूँ कि लेबल में क्या हो, ओके एम्प्लॉय आईडी हो। तो ओके, यहाँ पे लिख लेता हूँ एम्प्लॉय आईडी डबल कोटेशन में, ओके एम्प्लॉय आईडी। फिर उसके बाद मैं चाहता हूँ कि एक बटन हो। ओके, तो button बी इक्वल टू, तो बटन के हम ऊपर हमारा क्या टेक्स्ट हो, सबमिट हो। ओके, तो यहाँ पे सबमिट डबल कोटेशन में। फिर उसके बाद और टेक्स्ट एरिया, टेक्स्ट एरिया बोल रहा हूँ, textfield. टेक्स्ट एरिया हमारा बड़ा होता है, ये textfield है। textfield सिर्फ खाली एक ही सिंगल लाइन में होता है, टेक्स्ट एरिया हमारे मल्टीपल लाइंस में होता है। तो अक्सर लोग कंफ्यूज होते हैं, मैं भी कंफ्यूज हो रहा हूँ कि ये टेक्स्ट एरिया की textfield है। ये हमारा सिंगल लाइन है, मतलब हमारा जो भी आ, जो भी इसमें स्ट्रिंग आएगा सिंगल लाइन में ही आएगा। तो ये textfield है। ओके, textfield, तो textfield का टी दे देता हूँ ऑब्जेक्ट। फिर उसके बाद न्यू textfield. तो इसके अंदर हम वैल्यू कुछ नहीं डालेंगे, क्यों? क्योंकि जो textfield में वैल्यू है वो हमारा यूज़र डालेगा। program बनने के बाद यूज़र हमारा इनपुट देगा इसमें, तो ये जो भी इनपुट आएगा वो textfield में स्टोर रहेगा। तो ये हमारा खाली रहेगा। तो ओके, तो ये हमारा लेबल क्रिएशन हो गया, बटन क्रिएशन हो गया, textfield क्रिएशन हो गया। अब हर कंपोनेंट को इसमें क्रिएशन के बाद उसका सेट बॉन्ड करना ज़रूरी है। तो ओके, तो सेट बॉन्ड क्रिएट करेंगे कैसे, जो हमारा हम जो हमने ऑब्जेक्ट क्रिएट किया है, L, L for label, B for button और T for text, text field. तो जो भी इसका ऑब्जेक्ट क्रिएशन है उसी को लेके एल डॉट सेट बाउंड्स। तो यहाँ पे मैं रैंडमली कुछ भी नंबर दे देता हूँ। रैंडमली वो हमारा जो भी यहाँ पे नंबर रहेगा वो नंबर डिफ़र करेगा कि ये हमारा आ, ये लेबल का प्लेसमेंट कहाँ पर है और ये textfield का प्लेसमेंट कहाँ पर है और सबमिट बटन का प्लेसमेंट कहाँ पर है। तो ये जो भी इसका प्लेसमेंट है, अभी ऐसा भी हो सकता है कि ये ऊपर चले जाए, ये नीचे आ जाए, ये लेफ्ट राइट, ये कहीं भी जा सकता है। तो वो आ, तो वो पूरा नंबरिंग के ऊपर डिपेंड रहता है। अगर किसी को ये नंबरिंग समझ में नहीं आ रहा है तो वो मुझे कमेंट में बता दे, मैं फ्यूचर में इसके ऊपर एक एक्सप्लेनेशन ला दूंगा कि ये कैसे इसमें नंबरिंग करते हैं सेट बॉन्ड में। तो ओके, तो ये फ़िलहाल के लिए हमारा एल स्मॉल एल है, small L set bound equal to, मैं ये रैंडम ये नंबर दे देता हूँ।
यहाँ पे कोटेशन नहीं आएगा। फिर उसके बाद एल का हो गया, फिर उसके नीचे हमारा आएगा टी। ओके, टी का सेट बॉन्ड कर देता हूँ। ओके, ट्वेंटी, फिर उसके हिसाब से आए हंड्रेड, फिर उसके साइड में आए थर्टी। ओके, सबका बॉन्ड एक ही हो। अ, फिर उसके बाद बटन, तो बटन भी, बटन बॉन्ड्स इसका, इसका दे देता हूँ हंड्रेड, इसका दे देता हूँ हंड्रेड, और बाकी का लास्ट दोनों का सबका बॉन्ड एक ही रहेगा। ओके, तो यहाँ पे ये सारे कंपाउंड्स के हमने बॉन्ड को सेट कर लिया है, तो ये हमारा वैल्यू सेट हो गया है। फिर उसके बाद हम इसको ऐड करेंगे किसमें, ओके ये सब चीज़ का डिक्लेरेशन हो गया है। हम ऐड करेंगे किसको, इसको फ्रेम में ऐड करेंगे। तो ऐड करने के लिए एफ, क्योंकि हम इसको फ्रेम में ऐड कर रहे हैं, जो भी ये हमारा, जो भी ये हमारा ऑब्जेक्ट्स है इसको हम फ्रेम में ऐड कर रहे हैं, क्योंकि ये जो हमारा ये ब्रैकेट है ये हमारा फ्रेम है, और ये फ्रेम में हम चाहते हैं कि हमारे कंपोनेंट्स इसमें आए। तो ओके, तो बॉन्ड फ्रेम का ऑब्जेक्ट डॉट ऐड, इसमें क्या ऐड कर रहे हैं, बटन, और बाकी के सब जितने भी हैं सब ऐड कर लें। एल, उसके बाद एफ डॉट ऐड, क्या बचा, B T, okay T. Okay, तो ये हमारा उसमें ऐड हो गया। तो अब हम ऐड होने के बाद अब बाकी का देखेंगे। ओके, तो ये हमारा ऐड हो गया। फिर उसके बाद फ्रेम, तो ये जो भी फ्रेम है हमें फ्रेम का भी साइज सेट करना पड़ेगा। ओके, जो ये हमारा फ्रेम है ये फ्रेम हम दे देते हैं three hundred into three hundred pixels. Okay, तो F dot set size equal to three hundred into three hundred pixels. Okay, फिर उसके बाद मैं चा-, अगर मैं चाहूँ तो मैं कुछ टाइटल भी लगा सकता हूँ। तो जैसे कि टाइटल हो गया सेट टाइटल, टाइटल का नाम क्या दे, ओके, तो employ, employ details, okay employ details string double quotation में। ओके, तो एम्प्लॉय डिटेल्स ये कहाँ पर आएगा, क्योंकि ये हमारा टाइटल है सेट टाइटल, तो एम्प्लॉय डिटेल्स यहाँ पर आएगा।
ओके, तो ऐसे एम्प्लॉय डिटेल्स आएगा। हम्म, तो हम यहाँ पे टाइटल भी सेट कर लिए हैं। टाइटल सेट करने के बाद फिर उसके बाद एफ डॉट सेट लेआउट, तो सेट लेआउट अभी हम लोग को कुछ नहीं करना है, तो इसीलिए नल। यहाँ पे नोटिस करने वाली चीज़ है, नल डबल कोटेशन में नहीं आएगा क्योंकि नल स्ट्रिंग नहीं है, नल एक प्री डिफाइंड फंक्शन है उसके अंदर ही। अ, उसके बाद एफ, इसकी विजिबिलिटी, विजिबिलिटी ट्रू रहे, मतलब वो हमें विजिबल हो। उसके बाद ओके, तो ये जो हमारा कंस्ट्रक्टर है, क्लास के नाम का जो सा कंस्ट्रक्टर है, कंस्ट्रक्टर हमारा कंप्लीट हो चुका है। ओके, इसका फ्रेम से सब चीज़ परफेक्टली हो चुका है और उसके अंदर के जो भी कंपोनेंट्स है सब हम प्रॉपरली असाइन कर दिए हैं। ओके, तो इतना हो गया। फिर उसके बाद हम अब करेंगे ये हमारे क्लास का, ओके, ये हम, ये हमारे क्लास का मेन मेथड डिक्लेरेशन। तो मेन मेथड डिक्लेरेशन कैसे होता है, public static void main string args। Okay, okay, ये हो गया, डिक्लेरेशन हो गया। फिर उसके बाद हम अब ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे। ऑब्जेक्ट क्या चीज़ का क्रिएट करेंगे, इस चीज़ का, ये क्लास का ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे, A W T example two. Okay, तो A W T, A W T example two, object का नाम क्या देंगे, हम्म, ओके, awt ऑब्जेक्ट दे देता हूँ, ऑब्जेक्ट। फिर उसके बाद न्यू, फिर उसके बाद वही A W T example two. Okay, सीधा लास्ट में सेमीकोलन आएगा, ये क्लोज, फिर से क्लोज। ओके, तो ये हमारा main method, main method close हो चुका है। फिर बाद में ये पूरा क्लास को, ये क्लास भी क्लोज हो चुका है। ओके, नहीं क्लास यहाँ पे आएगा, ये हमारा क्लास भी क्लोज हो चुका है, क्लास हो चुका है। तो अब ये हमारा सोर्स कोड है, ये सोर्स कोड के हिसाब से, ओके, ये हमारा सोर्स कोड है, ये सोर्स कोड के हिसाब से हमें ये आउटपुट आएगा। एम्प्लॉय डिटेल्स, आ, ये साइड में ये मतलब फ्रेम का है, मिनिमाइज एग्जिट ये उसका है, ये हमें असाइन करने की ज़रूरत नहीं है, ये डिफ़ॉल्टली आता है। फिर उसके बाद लेबल, textfield, सबमिट button. तो जैसे कि मैं बोला इसका पोजीशन ऊपर नीचे कहीं भी हो सकता है, ये डिफर करता है हमारे ये वाले सेट बॉन्ड्स पर कि हम यहाँ पे कौन सा वैल्यू असाइन कर रहे हैं, कौन सा वैल्यू को ऊपर नीचे या आगे पीछे कर रहे हैं। ये मैं फिर से एक बार बोल रहा हूँ, अगर, अगर ये किसी को एक्सप्लेन, अ, समझ नहीं आ रहा है तो मुझे कमेंट सेक्शन में मुझे बोल दे, मैं इसके ऊपर एक सेपरेट एक्सप्लेनेशन वीडियो ला दूँगा कि ये कैसे ये कैसे लिखते हैं, यहाँ पे साइज़ क्या है और बॉन्ड्स क्या है, हम कैसे डिक्लेरेशन करते हैं, ये मैं वीडियो में बता दूंगा। तो ओके, तो ये तो ये हमारा java AWT, इसको आ, ये जैसे कि इसका सेकंड मेथड है association मेथड, जिससे हम ये program किए हैं। प्रीवियस वाला हमारा था inheritance का, ये ये हमारा है association मेथड पर। तो यहाँ पे देखिए हम कहीं भी क्लास को एक्सटेंड नहीं किए हैं, यहाँ पे डायरेक्ट उसका ऑब्जेक्ट क्रिएट किए हैं। ओके, फ्रेम क्लास का ये ऑब्जेक्ट क्रिएट किए हैं, फिर वो ऑब्जेक्ट में ही हर चीज़ असाइन कर रहे हैं, जो कि प्री, प्री, प्रीवियस वाले में हम असाइन नहीं किए थे। तो ये था हमारा program इस वाले आउटपुट के लिए। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। Thank you.